हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। और आज हम बात करने वाले हैं LIC के दो ऐसे क्रेडिट कार्ड जो कि आईडीबीआई बैंक ला रहा है, जिसका नाम है ल्यूमाइन और एक्लेट। दोस्तों ये दो जो कार्ड हैं वो LIC द्वारा लॉन्च भी किए जा रहे हैं, क्योंकि आप लोग जैसा कि जानते ही हैं कि आईडीबीआई बैंक जो है उस पर सबसे ज़्यादा शेयर जो हैं वो LIC के हैं, उसके बाद है उसमें भारत सरकार के, और जो बाकी थोड़े बहुत शेयर हैं वो प्राइवेट सेक्टर में हैं पाँच से सात परसेंट। वो आपको मैं स्क्रीन पे दिखा देता हूं कि किस प्रकार से शेयर हैं दोस्तों। और आईडीबीआई बैंक ही लॉन्च कर रहा है इस कार्ड को। उनतीस जुलाई 2021 को इन्होंने ये दो कार्ड लॉन्च किए हैं। कौन इस कार्ड को ले सकता है और क्या-क्या फीचर्स हैं वो इस पूरी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों आप देखना शुरू कर चुके हैं Chaliye Jante hai india, और मैं प्रमोद आपको सारी जानकारी दूंगा। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि क्रेडिट कार्ड जो है वो बनना इतना आसान नहीं होता, क्योंकि इसमें सिबिल चेक करता है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जो भी क्रेडिट कार्ड देता है, चाहे वो बैंक हो, चाहे वो LIC हो, चाहे कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट, वो सबसे पहले सिबिल चेक करता है, उसके बाद ही कार्ड देता है। तो दोस्तों कार्ड जो है रखना एक स्टेटस सिंबल माना जाता है इंडिया में। जिसके पास भी क्रेडिट कार्ड होता है वो अपने आप को राजा की तरह महसूस करता है। तो दोस्तों ये जो कार्ड होता है ये काफ़ी अच्छा भी होता है और सबसे ज़्यादा खतरनाक भी होता है। कारण कि अगर आप कहीं से भी चूकते हैं पेमेंट के लिए तो इसकी जो ब्याज दर है वो 36 से 42 परसेंट तक जाती है। इसलिए दोस्तों ये काफ़ी खतरनाक भी है, लेकिन अगर आप इसको सही तरीके से सही ढंग से यूज़ करेंगे तो एक बेहतर ऑप्शन है या बेहतर विकल्प है। आप इसको यूज़ करके अपनी सारी ज़रूरतें भी पूरी कर सकते हैं, लेकिन सही तरीके से अगर आप इसको यूज़ करेंगे। तो आज चलिए फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। तो स्क्रीन पे चलते हैं, क्या-क्या फीचर्स हैं वो उसके बारे में मैं आपको बता।
तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ये जो फीचर्स हैं, बेनिफिट हैं इन दोनों कार्डों के, तो चलिए जानते हैं। दोस्तों अगर हम कार्ड के स्पेंड की बात करें, अगर सौ रुपये आप खर्च करते हैं ल्यूमाइन कार्ड पर तो आपको तीन डिलाइट पॉइंट मिलते हैं और चार डिलाइट पॉइंट मिलते हैं एक्लेट कार्ड पर। तो दोस्तों एक पॉइंट की जो वैल्यू है वो पॉइंट टू फाइव है, तो यानी पच्चीस पैसे आपको एक पॉइंट पे मिलते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें welcome bonus की तो एक हज़ार डिलाइट पॉइंट मिलते हैं ल्यूमाइन कार्ड पर और एक्लेट पे पंद्रह सौ डिलाइट पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं, लेकिन शर्त इतनी है कि दस हज़ार रुपये स्पेंड करने पड़ते हैं साठ दिनों के अंदर। बात करें फ्यूल सरचार्ज की तो एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज वेवर है दोनों में।
दोस्तों, अगर हम बात करें LIC की प्रीमियम पेमेंट की, यानी अगर प्रीमियम पे करना है तो आप इससे कर सकते हैं और वो जो पॉइंट्स हैं वो डबल हो जाते हैं प्रीमियम पे पर। बात करेंगे इंश्योरेंस बेनिफिट की तो personal death insurance, permanent disability insurance cover available है दो लाख रुपए का ल्यूमाइन कार्ड पर और एक्लेट कार्ड पर दस लाख रुपए का। बात करेंगे एयर एक्सीडेंट डेथ इंश्योरेंस की तो ये सिर्फ और सिर्फ एक्लेट कार्ड पर अवेलेबल है, जो कि है 25 लाख सम एश्योर्ड का। बात करेंगे हम एड ऑन कार्ड की तो ल्यूमाइन कार्ड पर एक एड ऑन कार्ड इशू होता है और एक्लेट कार्ड पर दो एड ऑन कार्ड इशू हो सकते हैं। बात करेंगे एयरपोर्ट लॉन्जेस एक्सेस की तो दो डोमेस्टिक एयरपोर्ट पर क्वार्टर और दो इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हाफ ईयर आपको अवेलेबल है। बात करेंगे welcome offer की तो स्विगी, अमेजॉन और कई सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जिस पर यहाँ पर welcome offer दिए जा रहे हैं। बात करेंगे ईएमआई फैसिलिटीज़ की तो अगर आपने तीन हज़ार रुपये की ट्रांजैक्शन करी है और अगर आप इसको ईएमआई में कन्वर्ट करते हैं तो आप कर सकते हैं ज़ीरो परसेंट प्रोसेसिंग चार्ज, तेरह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ ईएमआई कर सकते हैं। टैप एंड पे की भी फैसिलिटी अवेलेबल है दोस्तों। अगर हम बात करें मोर फीचर्स इसमें देखें तो लाइफ टाइम फ्री कार्ड है ये, जीरो लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटीज़ है, credit shield insurance cover available है, अप टू 48 डेज़ का इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट पीरियड है। कैश की बात करें तो जितना भी आपको लिमिट मिला है उसका 15% आप कैश विड्रॉल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें कि इस कार्ड को कौन बनवा सकता है, क्योंकि ये आईडीबीआई बैंक का LIC के साथ मर्ज एक लॉन्च किया जा रहा है, मिला करके LIC इसमें दे रही है, तो LIC के भी कुछ डॉक्यूमेंट्स इसमें लगेंगे। PAN card, Aadhaar card, policy paying receipt और फोटोग्राफ। दोस्तों, ईयरली प्रीमियम बेस होना चाहिए पॉलिसी होल्डर का, पॉलिसी होल्डर की कंप्लीट तीन साल की पॉलिसी ये चली हुई होनी चाहिए। इसको ले सकता है LIC पॉलिसी। तो दोस्तों, इसमें आप एनुअल प्रीमियम 25 के अगर आपकी ऊपर है तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। LIC policy holder, LIC agent और सब्सिडरीज और एसोसिएट और employee of the LIC of India के लोग इसको ले सकते हैं। यानी अगर पॉलिसी होल्डर की बात करें तो आप भी इसको ले सकते हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने देख ही लिया कि किस तरीके के फीचर्स इसके अंदर अवेलेबल हैं और कौन-कौन एलिजिबल है इस कार्ड को बनाने के लिए, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं अपने इस वीडियो के माध्यम से। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फाइनेंशियल वीडियो या इन्वेस्टमेंट की वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।